इस वीडियो में पढ़ेंगे यार हम लोग इनइक्वालिटीज इन्वॉल्विंग मॉड, और ये सीरीज की यार सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो है। अभी तक हमने जो भी पढ़ा और आगे भी इस टॉपिक में जो भी पढ़ेंगे उसमें यार ये सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है। और इसी में यार सबसे ज़्यादातर स्टूडेंट को प्रॉब्लम होती है Modulus Inequalities में, तो एक भी यार स्टेप मिस मत करना, एकदम वीडियो को आराम आराम से देखना, ठीक है। तो पहले अच्छा यहाँ पे देखो कुछ रूल्स लिखे हुए Modulus Inequalities को हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं, लेकिन तुम यार कुछ भी एक भी रूल इसमें से याद नहीं करना, एक एक करके सारा एक्सप्लेन कर देंगे। लेकिन एक्सप्लेन करने से पहले यार मॉड का मतलब हमें समझना होगा, ठीक है। और उसके बाद ये सारा रूल, और उसके बाद हम लोग कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे इसके बेसिस पे। और इसमें ऐसा नहीं यार कि मैं स्टार्टिंग के कुछ क्वेश्चन एक्सप्लेन कर दूं तो आगे के क्वेश्चन तुमसे बन जाएंगे, नहीं यार, सारे क्वेश्चन अलग अलग टाइप के, मुझे एक एक क्वेश्चन सारा एक्सप्लेन करना है और एक एक क्वेश्चन तुम्हें भी समझना है। कोई भी तुम स्किप मत करना, ना ही एक भी स्टेप मिस मत करना यार। ये टॉपिक बाकी क्वेश्चंस की तरह नहीं है, इसके क्वेश्चन थोड़े से अलग है कि एक एक स्टेप यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्रूशियल है। तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। और सबसे पहले मॉड का मतलब समझते हैं कि मॉड का क्या मतलब होता है, ठीक है। उसके बाद ये सारे इनइक्वलिटीज़ के रूल समझेंगे कि इनइक्वलिटीज़ को कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो पहले मॉड का मतलब, तो देखो मॉड का मतलब अगर सिंपल, चलो पहले से देखते हैं। मान लो ये लिखा हुआ है मॉड ऑफ फाइव, तो ये क्या करता है, मॉड का काम क्या होता है ना कि मॉड के अंदर कुछ भी लिखा हुआ है, मॉड क्या करता है, नॉन नेगेटिव वैल्यू को रिटर्न करता है। चलो तुम इससे कंफ्यूज हो जाओगे, तुम ऐसे समझो कि मॉड क्या करता है, पॉजिटिव वैल्यू को रिटर्न करता है, ठीक है। मतलब मॉड के अंदर कुछ भी लिखा हुआ है वो उसको पॉजिटिव बना देता है। मतलब जैसे मॉड बोलोगे इसमें पॉजिटिव बनाने वाली क्या बात है, पहले से फाइव लिखा हुआ है तो पहले से पॉजिटिव है, तो भाई पॉजिटिव है तो उसको पॉजिटिव रहने देगा। और अगर उसके अंदर नेगेटिव वैल्यू लिखी रहती जैसे माइनस फाइव, तो इसको भी ये फाइव बना देता, ठीक है, इसको भी ये पॉजिटिव बना देता। सिंपल मॉड का ये काम है, अंदर में पॉजिटिव वैल्यू है तो उसको एज it is बाहर भेज दो, और अंदर में अगर नेगेटिव वैल्यू है तो उसको पॉजिटिव बना के बाहर भेज दो, ठीक है। तो अब एक क्वेश्चन उठता है यार कि मॉड होता कौन है, मॉड पॉजिटिव कैसे बना देता है, एक नेगेटिव वैल्यू को मॉड पॉजिटिव कैसे बना देता है यार। तो सिंपल है, मॉड चेक करता है। मॉड जब मॉड के अंदर कुछ भी लिखा हुआ होता है ना, वो उसको जब बाहर भेजता है तो देखता है कि अगर पॉजिटिव है तब तो जाने दो, एज it is उसको बाहर निकाल दो। जैसे यहाँ पे मॉड ने देखा, ये जो दो डंडी तुम्हें दिख रही है इसी को बोलते हैं मॉड का सिंबल। तो इसके अंदर ये देखा मॉड से जब ये फाइव बोला मुझे बाहर जाना है, मुझे बाहर निकलने दो, तो मॉड ने देखा ये पॉजिटिव है, जाने दो उसको, एज it is भेज दो। अभी माइनस फाइव बोला मुझे भी बाहर जाना है, तो मॉड ने देखा कि भाई ये तो नेगेटिव नंबर है, तो मॉड ने उसको पॉजिटिव बना के बाहर भेज दिया फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा यार एक कंफ्यूजन है, क्योंकि हम लोग डायरेक्ट लिख देते हैं, यहाँ पे एक स्टेप मिसिंग है, इसलिए यार बच्चों को कंफ्यूजन होती है कि प्रॉब्लम कहाँ पे। देखो मॉड जो है नेगेटिव नंबर को पॉजिटिव कैसे बनाता है, मॉड ये तो समझ गए कि नेगेटिव को भी पॉजिटिव बना देता है, लेकिन नेगेटिव को पॉजिटिव बनाता कैसे है? कोई भी नेगेटिव नंबर पॉजिटिव कब बनता है यार? नेगेटिव नंबर है, अगर तुम उसको एक नेगेटिव से और मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो पॉजिटिव बन जाएगा। जैसे सपोज करो ये लिखा हुआ है माइनस फाइव, ठीक है, अगर मैं इसके आगे एक और माइनस लगा दूं तो ये क्या बन जाएगा, माइनस ऑफ माइनस फाइव क्या होगा, माइनस ऑफ माइनस फाइव क्या हो जाएगा, फाइव बन जाएगा। तो मॉड यही काम करता है, मॉड चेक करता है कि अंदर में अगर कोई नेगेटिव वैल्यू लिखी हुई है, नेगेटिव वैल्यू, ठीक है, तो उसको बाहर भेजने से पहले क्या करता है, एक नेगेटिव साइन अपनी तरफ से दे के भेजता है, जाओ मेरी तरफ से गिफ्ट लेके जाओ तुम, गिफ्ट है, ठीक है। और ये नेगेटिव वैल्यू थी, बाहर निकली, तो उसको मॉड ने क्या किया, एक गिफ्ट दे दिया नेगेटिव साइन का, और पहले से वो खुद नेगेटिव वैल्यू थी।
तो क्या हो गया, नेगेटिव ऑफ नेगेटिव मिलके क्या बन जाएगा, पॉजिटिव वैल्यू। बस यही कहानी है यार। और अगर तुम्हें ये बात समझ में आ गई तो मतलब बहुत बड़ा कंसेप्ट था ये, ठीक है। तो मतलब आप समझो मॉड ऑफ फाइव लिखा हुआ था, फाइव बाहर आ गया, मॉड ऑफ फाइव लिखा हुआ था, मॉड ने देखा कि ये माइनस फाइव है तो उसने क्या किया, minus of minus five return कर दिया। तो माइनस ऑफ माइनस फाइव मिलके क्या बन जाता है, फाइव। तो हम लोग सिर्फ ये लिखते हैं, ये वाला स्टेप हम लोग लिखते ही नहीं है। तो इसके कारण यार हो सकता है किसी को ये प्रॉब्लम होती होगी कि ऐसा क्यों हो गया। तो बस ये था मॉड का कंसेप्ट, ठीक है। तो क्या हुआ, कहानी क्या हुई कि मॉड ऑफ एक्स जो है वो क्या हो जाएगा, उसकी value as it is x आ जाएगी if x is greater than equal to zero. इसके अंदर जो भी लिखा हुआ है अगर उसकी value greater than equal to zero, greater than equal to zero का मतलब जीरो या पॉजिटिव है, तब तो वो एज इट इज बाहर आ जाएगा। और मॉड ऑफ एक्स की वैल्यू माइनस एक्स भी हो सकती है, कब, if x is less than zero, मतलब अंदर में जो पार्ट लिखा हुआ है वो अगर नेगेटिव होगा तो मॉड उसको क्या करेगा, एक माइनस साइन के साथ बाहर भेज देगा, सो डेट कि वो बाहर जाके पॉजिटिव हो जाए। तुम बोलोगे कि पॉजिटिव कहाँ हुआ, यहाँ तो माइनस एक्स लिखा हुआ है। अरे भाई ठीक से देखो, ये एक्स अपने आप में क्या था, नेगेटिव था। क्या लिखा हुआ है, x is less than zero, मतलब एक्स अपने आप में क्या है, नेगेटिव, और नेगेटिव के आगे क्या लगा हुआ है, माइनस, तो नेगेटिव नेगेटिव मिलके क्या हो गया, ये पूरा क्या हो गया, ये पूरा क्या लिखा हुआ है, एक पॉजिटिव वैल्यू लिखी हुई है, ठीक है। यहाँ पे x क्या है, x is less than zero, x negative value into negative, तो ये पूरा क्या बन गया, पॉजिटिव। तो मॉड ऑफ x हमेशा पॉजिटिव, देखो ये x तो क्या था पहले से पॉजिटिव, तो पॉजिटिव हो गया, और ये भी पूरा एज अ होल क्या हो गया, पॉजिटिव। तो ये था मॉड का, इसको बोलते हैं मॉड का डेफिनेशन, ये है मॉड का डेफिनेशन, ठीक है। आई होप कि समझ में आ गया होगा। तो ये हो गया यार पॉइंट नंबर वन, ठीक है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है यार, सुपर इंपॉर्टेंट, इसको तुम मिस नहीं कर सकते हो, आगे भी हर जगह यूज होगा, इसका भी हम लोग बहुत जगह यूज करेंगे मॉड को ब्रेक करने के लिए, ठीक है। तो अगर मान लो मॉड के अंदर कुछ ऐसा लिखा हुआ है, हम्म, एक सेकेंड, ये हो गया पॉइंट नंबर वन। अब दूसरा पॉइंट नंबर टू समझो कि मॉड ऑफ एक्स जो है, ठीक है, वो greater than equal to zero होगा एज ए होल। अंदर की जो वैल्यू है वो नेगेटिव भी हो सकती है, वो पॉजिटिव भी हो सकती है, लेकिन पूरा जो मॉड ऑफ एक्स होगा वो हमेशा पॉजिटिव होगा। जैसे मैंने लिख दिया मॉड ऑफ नाइन, तो ये इसको जब तुम सॉल्व करोगे तो इसमें से क्या बाहर निकलेगा, नाइन ही निकलेगा। तो ये पूरा, ये पूरा क्या लिखा हुआ है, अगर तुम पूरे को एक साथ देखो तो ये पूरा तुम्हें दिखाई देगा कि नाइन लिखा हुआ है, लेकिन उसके अंदर देखोगे तो माइनस नाइन लिखा हुआ है, लेकिन इस पूरे की वैल्यू क्या है, नाइन, ठीक है। तो मॉड जो होता है, mod is always greater than equal to zero. हाँ, अब अंदर तुम अगर जीरो लिख दोगे तब तो उसका वैल्यू जीरो ही हो जाएगा, अंदर तुम नेगेटिव वैल्यू लिख दोगे तो भी ये पॉजिटिव बन जाता है, और अंदर पॉजिटिव है तो भी ये पॉजिटिव ही होता है, ठीक है। तो mod of x is greater than equal to zero always, ठीक है। थर्ड पॉइंट कि मान लो मॉड ऑफ एक्स कोई नंबर लिखा हुआ है कि मॉड ऑफ एक्स, अच्छा यहाँ पे जैसे ये हुआ डेफिनेशन नंबर वन, ये डेफिने एक दूसरा पॉइंट, अगर मान लो मैं ऐसे लिख देता हूँ mod of x is equal to plus minus x, तो ये यार एकदम गलत हो गया। तुम इसको अलग से कहीं अपने लिस्ट में लिख लो कि ये लाइन एकदम गलत है। कहीं भी अगर तुम्हें ऐसा लिखा हुआ दिखे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कि mod of x is equal to क्या प्लस माइनस एक्स हो सकता है, नहीं, जो मॉड ऑफ एक्स होगा या तो एक्स होगा या तो माइनस एक्स होगा, डिपेंड करता है कि अंदर में क्या लिखा हुआ है, एक साथ दोनों नहीं होगा, ठीक है। अब इसके बाद चौथा पॉइंट कि mod of x is equal to मान लो कोई नंबर लिखा हुआ है, ठीक है, मान लो हम नंबर ही ले लेते हैं, चलो एक नंबर ही लिख दिया मैंने फाइव, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा कि जो x की वैल्यू है, x की वैल्यू जो है x is equal to plus minus five, मतलब तुम ऐसे सोचो अंदर अगर फाइव लिखा हुआ होता x के अंदर, यहाँ पे x के प्लेस पे अगर फाइव लिखा हुआ होता तो भी ये फाइव बन जाता, और x के प्लेस पे यहाँ पे माइनस फाइव लिखा हुआ होता, मॉड ऑफ माइनस फाइव, तो भी ये फाइव हो जाता। तो मतलब ये अंदर में जो वैल्यू लिखी है वो प्लस फाइव भी हो सकती है और माइनस फाइव। देखो दोनों स्टेटमेंट में तीन नंबर और चार नंबर में दोनों में डिफरेंस है, इसको तुम एकदम ठीक से समझ लो, इसमें गड़बड़ मत करना। Mod of x is equal to तुम प्लस माइनस एक्स बोलते हो तब तो गलत हो गया, मतलब कहने का मतलब ऐसे मैंने लिखा हुआ मॉड ऑफ कोई x square minus three x plus four कुछ इस टाइप से लिखा हुआ था, और तुमने इसको ऐसे लिख दिया कि plus minus x square minus three x plus four, ये हो गया गलत, ठीक है, बिल्कुल पूरा गलत हो गया। और अगर ये चीज़ लिखी हुई थी कि mod of x square minus three x plus four is equal to मान लो कोई नंबर दिया हुआ था फाइव, अब तुम अगर ऐसे लिखते हो कि x square minus three x plus four is equal to plus minus five, तो ये चीज़ सही है, ठीक है। इस पूरे की वैल्यू प्लस फाइव भी हो सकती थी और इस पूरे की वैल्यू माइनस फाइव भी हो सकती थी। अगर इस पूरे की वैल्यू प्लस फाइव होती तो भी फाइव बाहर आ जाता, और इस पूरे की वैल्यू माइनस फाइव होती तो भी फाइव बाहर आ जाता, ठीक है। तो इन दोनों पॉइंट में यार बहुत डिफरेंस है, तो आई होप कि कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, इसलिए मैंने दोनों पॉइंट को एक साथ एक्सप्लेन किया, ठीक है। तो ये हो गया यार कुछ मॉड के बारे में। अच्छा, एक चीज़ जब मैंने यहाँ पे क्या बोला कि mod of x is greater than equal to zero always, तो अभी हमने प्रीवियस क्लास में पढ़ा था कि हम लोग इनइक्वलिटी में, इनइक्वलिटी वाले टॉपिक में क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं कर सकते हैं जब तक हमें किसी चीज़ का साइन ना पता हो। जैसे कि a by b greater than c by d, तो हम लोग बी को उठा के उधर नहीं भेज सकते, ना ही डी को उठा के इधर भेज सकते, ना ए को उठा के इधर भेज सकते हैं, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई नॉट वैलिड। हाँ, लेकिन अगर बी का साइन पता है तब हम लोग भेज देंगे। लेकिन अगर सिंपली ये वाला स्टेप लिखा हुआ है, ठीक है, मान लो कि मैंने ये स्टेप दे दिया और उसके बाद ऐसे लिखा हुआ है a is greater than b c by d, और मैं तुमसे बोलूँगा कि बताओ भाई इस स्टेप में ये दोनों स्टेप सही लिखा हुआ है कि गलत, तो तुम देखते ही बोलोगे कि सर ये गलत है। तुम ये क्वेश्चन बोलोगे कि सर आपने बी को उठा के उधर क्यों भेजा, बी के बारे में तो कोई इन्फॉर्मेशन दिया हुआ ही नहीं है कि बी नेगेटिव है कि पॉजिटिव। तो इनइक्वलिटी में विदाउट एनी इन्फॉर्मेशन नंबर को ट्रांसफर नहीं किया जाता है, तो आपने कैसे कर दिया, ये वाला स्टेप गलत है, ठीक है। फिर मैं दूसरा क्वेश्चन ऐसे लिख दिया a by mod of something, कुछ भी हो सकता है यार, मॉड के अंदर कुछ भी हो सकता है, समथिंग, ठीक है, greater than c by d, ठीक है। और अब मैंने क्या किया, उठा के इस पूरे समथिंग को उठा के यहाँ इधर शिफ्ट कर दिया, a greater than c into mod of something.
बाई डी। तो ये वाला स्टेप बिल्कुल करेक्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यार इस समथिंग जो लिखा हुआ है ये नेगेटिव हो सकता है, पॉजिटिव कुछ भी हो सकता है, मेरे को फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन मॉड ऑफ समथिंग तो कंफर्म है ना कि पॉजिटिव ही होगा। ये तो कंफर्म हो गया कि ये पूरा वैल्यू जो भी लिखा हुआ था यार व्हाट एवर, ये पूरा वैल्यू पॉजिटिव होगा, तो यार पॉजिटिव को तो हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो मैंने कर दिया, तो ये वाला स्टेप सही है, ठीक है। I hope कि समझ में आ गया होगा, ठीक है, आना चाहिए यार, इतना एक्सप्लेन कर दिया, अगर आया तो यार कमेंट करके ज़रूर से बताना, ठीक है। अच्छा, तो ये हो गया कुछ मॉड के बारे में बेसिक बातें। तो अब आते हैं मॉड की इनइक्वलिटीज़ को। अगर इतना समझ में तुम्हें आया है तो, और अगर नहीं आया तो यार एक बार हो सकता है कुछ आया कुछ गड़बड़ा गए हो, एक बार फिर से पीछे चले जाओ, नौ मिनट हुआ है, फिर से जाओ, फिर से देखो, उसके बाद आगे बढ़ना यार, नहीं तो कोई फायदा नहीं होगा, ठीक है। तो अब आते हैं, देखो ये सारा जो लिखा हुआ है कि ये तुम्हें अभी लग रहा होगा कि पता नहीं क्या लिखा हुआ है इतना सारा, तो कुछ भी तुम्हें याद नहीं करना यार, एक एक पॉइंट समझने वाला। ये हो गया मॉड का definition, mod of x is equal to x if x is greater than equal to zero, और mod of x is equal to minus x if x is less than zero, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन एक्सप्लेन करते हैं, अभी जो बताया मैंने उसी के बेसिस पे कि मान लो ऐसे मैंने दे दिया तुम्हें, ये वाला जो पॉइंट एक्सप्लेन किया इसके बेसिस पे, ये वाला जो पॉइंट एक्सप्लेन किया इसके बेसिस पे, फोर्थ नंबर पॉइंट के बेसिस पे तुम एक क्वेश्चन देखो कि मान लो मैं लिखता हूँ mod of x square minus nine is equal to one, ठीक है। इसको सॉल्व करके हमें एक्स का वैल्यू बताना है, एक्स के प्लेस पे क्या पुट किया जाए ये स्टेटमेंट ट्रू हो जाए, तो तुम कैसे सॉल्व करोगे। देखो मॉड के अंदर कुछ भी लिखा हुआ है इज इक्वल टू कोई नंबर, ठीक है, मॉड के अंदर कुछ भी लिखा हुआ है is equal to some number दिया हुआ है, तो क्या उस केस में क्या हो जाएगा, ये पूरा पार्ट क्या हो जाएगा, इस पूरे की वैल्यू क्या हो सकती है, प्लस वन। मॉड के, मॉड में कुछ लिखा हुआ था उसका वैल्यू वन कब आएगा, जब मॉड के अंदर वन लिखा हुआ होगा तो उसका वैल्यू वन आ जाएगा, या मॉड के अंदर माइनस वन लिखा हुआ होगा तो भी उसका वैल्यू वन आ जाएगा। तो इसका मतलब ये जो लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर माइनस नाइन, ये क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस नाइन की वैल्यू वन भी हो सकती है और एक्स स्क्वायर माइनस नाइन की वैल्यू माइनस वन भी हो सकती है, ठीक है। अब तुम सॉल्व कर लो, तो ये नाइन उठ के उधर गया, x square is equal to ten हो गया, और यहाँ पे x square is equal to minus nine उधर चला जाएगा, नाइन माइनस वन एट हो गया, ठीक है। स्क्वायर हटाएंगे रूट लगता है, तो x is equal to plus minus root ten और x is equal to plus minus root eight, यानी x की जो वैल्यू होगी, x का वैल्यू प्लस रूट टेन भी हो सकता है, माइनस रूट टेन भी हो सकता है, प्लस रूट एट भी हो सकता है और माइनस रूट एट भी हो सकता है, तो ये स्टेटमेंट ट्रू हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हमने इस तरीके से सॉल्व किया, mod of x is equal to some number, तो इज इक्वल टू अंदर वाला part is equal to plus minus of that number, ठीक है। और ये कभी ये वाली गलती कभी मत करना, ठीक है, कि mod of this is equal to, I hope कि समझ में आ गया होगा तुम्हें ये पॉइंट।
ये हो गया। अब इसके बाद समझते हैं इनइक्वलिटी, ठीक है। पहली इनइक्वलिटी क्या दे रखी है, ये तो हो गया, ये मैंने बता दिया। अब ये वाला पॉइंट देखो, एक एक करके इसको हटा देते हैं, इस पेपर को ही हटा देते हैं, एक एक करके मैं सारा यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले देखो कि mod of x is less than एक नंबर लिखा हुआ है, ठीक है। अब तुम अपने से सोच के बताओ, अभी तक तो, तो क्या mod of x is equal to अगर फाइव होता, ठीक है, तो ये क्या हो जाता, x is equal to plus five भी हो सकता था और माइनस फाइव भी हो सकता था, ठीक है। अब लेकिन आ गया, ये था मॉडुलस इन इक्वलिटी, मॉडुलस की इक्वलिटी, ठीक है। अब आ गया मॉडुलस में इनइक्वलिटी की mod of x is less than five. और ये अगर तुमने बता दिया अपने से सोच के तो मतलब यार तुम समझो कि मतलब पूरा कंसेप्ट तुम्हारा क्लियर हो गया। बस इसी एक क्वेश्चन के बेसिस पे वीडियो को थोड़ा सा पॉज कर लो, अपने से आंसर दो कि x की क्या वैल्यू होगी, और अगर तुमने अपने से सोच के बता दिया तो आगे तुम्हें कहीं प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, ठीक है। देखो समझते हैं ये क्या बोल रहा है कि मॉड ऑफ x की वैल्यू पाँच से छोटी होनी चाहिए। x के प्लेस पे हम क्या पुट करें कि इसकी वैल्यू पाँच से छोटी हो जाए। थोड़ा सा तुम पहले हिट एंड ट्रायल लगाओ, डायरेक्ट मैं बताऊंगा तो वो बेकार हो जाएगा, पहले थोड़ा सा हिट एंड ट्रायल से समझते हैं। देखो अगर x के प्लेस पे हम x के प्लेस पे अगर हम जीरो पुट कर देंगे तो भी ठीक है, सही है। मॉड ऑफ जीरो क्या हो जाएगा, zero, zero is less than five, true. अगर हम x के प्लेस पे वन पुट कर देंगे तो मॉड ऑफ x के प्लेस पे वन पुट करेंगे तो मॉड ऑफ वन वन होगा। अगर x के प्लेस पे टू पुट कर देंगे मॉड ऑफ टू टू होगा, मॉड ऑफ थ्री थ्री होगा, मॉड ऑफ फोर फोर होगा। यानी x के प्लेस पे हम ये सारा नंबर पुट कर सकते हैं जीरो वन टू थ्री फोर, इसके बीच के भी नंबर ऑब्वियसली one point one, one point two वो सब भी आ जाएगा, ठीक है। और तुम थोड़ा देखो नेगेटिव नंबर पे अगर हम जाएं, इसके प्लेस पे अगर हम माइनस वन पुट कर देते हैं, mod of minus one, mod of minus one वो क्या आता, वन, तो ये वन आ जाता, वो भी फाइव से छोटा, यानी माइनस वन भी वैलिड है। एक्स के प्लेस पे क्या हो जाएगा, माइनस टू भी पुट कर सकते हैं, मॉड ऑफ माइनस टू क्या हो जाएगा, two, two is less than five, true. Mod of x के प्लेस पे, ये एक्स के प्लेस पे माइनस थ्री भी पुट कर सकते हैं, मॉड ऑफ माइनस थ्री क्या हो जाएगा, three, three is less than five, correct. Mod of x के प्लेस पे माइनस फोर भी पुट कर सकते हैं, ठीक है ना, mod of minus four is equal to four, four is less than five, true. तो देखो इतना सारा वैल्यू हो गया, मतलब, और इनके बीच का सारा नंबर, कहने का मतलब तुम नंबर लाइन में देखो जीरो, यहाँ पे है फाइव, माइनस फाइव और यहाँ पे है फाइव, ठीक है। अगर तुम देखो हम इस x के प्लेस पे, इस x के प्लेस पे माइनस फाइव से लेके फाइव के बीच का कोई भी नंबर पुट करेंगे, माइनस फाइव से लेके फाइव के बीच का कोई सा भी नंबर पुट करेंगे तो ये स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ से क्या कंक्लूजन निकला कि x की वैल्यू क्या हो सकती है, तो माइनस फाइव से लेके फाइव तक हो सकती है। ऑब्वियसली फाइव नहीं होगा, क्यों, अगर तुम मॉड ऑफ फाइव ले लो तो mod of five is less than five, ये स्टेटमेंट तो फॉल्स है यार। मॉड ऑफ फाइव क्या हो जाएगा, फाइव, क्या फाइव फाइव से कम है, नो, तो x के प्लेस में फाइव पुट नहीं कर सकते। Similarly mod of minus five is less than five, mod of minus five क्या हो जाएगा, five is less than five, क्या फाइव फाइव से छोटा है, नहीं, तो x के प्लेस पे फाइव भी नहीं हो सकता है, माइनस फाइव भी नहीं हो सकता है, ठीक है। तो इस पे क्या लग जाएगा, एम्प्टी सर्कल, मतलब फाइव माइनस फाइव से थोड़ी सी छोटी वैल्यू, मतलब माइनस फाइव से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू, ठीक है, और फाइव से छोटी वैल्यू लेंगे तो ये इसको सेटिस्फाई करेगी इस इक्वेशन में। तो क्या कंक्लूजन निकला कि x का मॉड ऑफ x का value mod of x less than five है, तो यहाँ पे x का वैल्यू क्या हो सकता है, तो x का वैल्यू माइनस फाइव से लेके फाइव के बीच में कोई सा भी हो सकता है, ठीक है। तो अब इसको कैसे लिखेंगे, इससे क्या निकल रहा है कि x का वैल्यू पाँच से छोटा होना चाहिए और माइनस पाँच से बड़ा होना चाहिए, समझ में आया? तो यही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ था कि देखो mod of x is less than a, इसका मतलब x is less than a and x is greater than minus a, ठीक है। तो इससे क्या बन गया कंक्लूजन कि mod of x less than five, तो हमारा आंसर क्या आया, is equal to x is less than five और greater than minus five. Mod of x less than five, इसका मतलब x की वैल्यू पाँच से छोटी होनी चाहिए लेकिन माइनस पाँच से बड़ी होनी चाहिए। अगर x की वैल्यू माइनस पाँच से बड़ी रहेगी तो भी ये पूरा सॉल्व होके तो पाँच से छोटा ही रहेगा ना। ये हो गया हमारा पॉइंट नंबर वन। तो mod of x less than five का मतलब हो गया कि x is less than five और ग्रेटर देन माइनस फाइव। समझ में आया तो ठीक है यार, नहीं तो तुम ये वाली ये बेसिक डेफिनेशन है, तुम इसको याद कर लो, ठीक है। अब सिमिलरली यहाँ पे अगर आ जाता mod of x less than equal to five, five के प्लेस पे यार कोई सा भी नंबर हो सकता है, ठीक है। Mod of x less than five, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, x is less than equal to five और greater than equal to minus five. बस यहाँ पे ये, ये वाला सिंबल था, ठीक है, तो यहाँ पे ये वाला आ गया और यहाँ ये सिंबल है तो ये वाला सिंबल आ गया, ठीक है। सेम इसका मतलब क्या है, x की वैल्यू अगर हम x के प्लेस पे फाइव पुट कर दे, तुम देखो mod of x less than equal to five, मतलब अगर हम पुट कर दें mod of five less than equal to five, तो इसमें से क्या आएगा वैल्यू, मॉड ऑफ फाइव में से क्या आया five is less than equal to five, तो ये स्टेटमेंट ट्रू है, करेक्ट है। इसका क्या मतलब होता है कि फाइव इज, अब कोई बच्चा बोलेगा कि फाइव तो फाइव से छोटा नहीं है, ये तो गलत लिखा हुआ है। अरे भाई ऐसे इसका मतलब इसको इस इस वाले सिंबल को रीड कैसे किया जाता है, इस सिंबल को हम लोग ऐसे रीड करते हैं, इसका मतलब होता है कि five is less than equal to five. तो समझाने के लिए चलो मैं ऐसे बोलता हूँ, जो हमारे एग्जाम में मार्क्स आते हैं कि बोलते हैं passing marks greater than equal to forty, इसका मतलब क्या हुआ कि तुम्हारे मार्क्स चालीस आएंगे तो भी तुम पास है, चालीस से ज़्यादा आएंगे तो भी पास है। तो कोई बच्चा बोलेगा मेरे फोर्टी वन आ गए तो मैं फेल हो जाऊंगा क्योंकि यहाँ पे तो फोर्टी लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या, अगर फोर्टी आ गए तो भी पास, फोर्टी से ज़्यादा आएगा तो भी पास, ठीक है। तो वही लिखा हुआ है कि five is less than equal to five, दोनों में से कोई दो, यहाँ पे दो बातें एक साथ लिखी हुई है, लेस देन और इक्वल टू, दोनों में से अगर एक भी ट्रू है तो ये पूरा ट्रू हो जाएगा। तो क्या five is less than five? No, five five से छोटा नहीं है। क्या फाइव, ये जो बीच ये सिंबल इक्वल टू का है, क्या five is equal to five? Yes, true, तो ये स्टेटमेंट ट्रू हो गया। तो यहाँ पे दो स्टेटमेंट एक साथ लिखा हुआ है और दोनों में से अगर एक स्टेटमेंट भी ट्रू हो गई तो मतलब ये पूरा ट्रू हो जाता है, ठीक है।
तो mod of x less than is equal to five, तो x की वैल्यू फाइव भी हो सकती है, फाइव से छोटी और माइनस फाइव से बड़ी, तो माइनस फाइव से लेके फाइव तक। क्लियर? तो ये हो गया दो नंबर, दो पॉइंट, ठीक है। ये समझ में आ गया तो मतलब यार बस पूरी पूरा मॉड तुम्हें समझ में आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद ये हमने लेस देन वाला लिया, अब ग्रेटर देन वाला लेते हैं कि mod of x greater than five, ठीक है। अब एक बार फिर से तुम वीडियो को रोको और थोड़ा हिट एंड ट्रायल से सोचो कि x की वैल्यू क्या क्या हो सकती है। ये बना दिया मैंने जीरो, यहाँ पे माइनस फाइव, ये हो गया फाइव। सोचो अगर तुम यहाँ पे फाइव से छोटा वैल्यू यहाँ पे थ्री पुट कर दोगे तो mod of three is greater than five, क्या ये स्टेटमेंट ट्रू है? मॉड ऑफ थ्री क्या हो जाएगा, three is greater than five, no false. तो ये यहाँ पे वैल्यू है three, zero one two three four, minus one minus two minus three minus four. तो अगर हम यहाँ पे क्या है, अगर x के प्लेस पे तुम ये सब वैल्यू पुट करोगे फोर थ्री टू वन जीरो, तो ये ट्रू नहीं होगा। लेकिन तुम यहाँ पे फाइव से बड़ी वैल्यू पुट करो, यहाँ पे तुम सिक्स पुट करके देखो, mod of six is greater than six, तो करेक्ट है। मॉड ऑफ सिक्स क्या हो जाएगा, six, sorry mod of six greater than five, mod of six हो गया six is greater than five, correct, ये ट्रू है। तो एक्स की वैल्यू क्या है, सिक्स हो जाएगी। और तुम अगर फाइव से बड़ी वैल्यू पुट करोगे इसमें, <coughs> एक्स के प्लेस पे फाइव से बड़ी वैल्यू पुट करोगे तो ये स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। और अगर तुम माइनस फाइव से छोटी वैल्यू भी पुट कर दोगे ना तो भी ये स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। देखो तुम एक्स के प्लेस पे माइनस सिक्स पुट कर दो, mod of minus six is greater than five, mod of minus six क्या हो गया, six, six is greater than five, correct. तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स भी हो जाएगा, माइनस सेवन भी हो जाएगा, क्योंकि माइनस ऑफ तुम यहाँ पे कोई भी फाइव से बड़ा मैग्नीट्यूड का नंबर लेते हो तो मॉड होने के बाद तो वो अल्टीमेटली पॉजिटिव आ जाएगा। मॉड ऑफ माइनस सिक्स लिखे यहाँ पे हम माइनस सेवन माइनस एट, तो अल्टीमेटली वो सिक्स सेवन एट बन जाएगा, और सिक्स सेवन एट जो नंबर है वो फाइव से बड़ा है। तो अल्टीमेट कंक्लूजन क्या निकला कि यहाँ पे हम एक्स के प्लेस पे फाइव से बड़ा नंबर पुट कर सकते हैं या माइनस फाइव से छोटा नंबर, फाइव से छोटा नहीं माइनस फाइव से छोटा नंबर पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या कंक्लूजन आ गया इसका, कंक्लूजन क्या आया कि x is greater than five, x की जो वैल्यू होगी वो पांच से बड़ी होनी चाहिए या फिर और माइनस पांच से छोटी होनी चाहिए, x is less than minus पांच। क्लियर है? I hope होना चाहिए। तो ये चीज हुआ, फिर से समझ लो, mod of x greater than five, इसका मतलब हो जाएगा कि x की वैल्यू पांच से बड़ी और माइनस पांच से छोटी, ठीक है। इसका मतलब x is greater than five और बीच में यहाँ पे और लिखना है, अगर तुम एंड लिख दोगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है। X is less than minus पाँच।
एंड लिख दोगे तो गलत कैसे हो जाएगा? देखो अगर मैं यहाँ पे एंड लिख देता हूँ, इसका मतलब क्या हुआ कि दो एंड का मतलब होता है दोनों कंडीशन एक साथ ट्रू होनी चाहिए, ठीक है। इसका मतलब मैं बोल रहा हूँ कि तुम मेरे को ऐसा नंबर बताओ, सब जो तुमसे पूछ रहा हूँ ऐसा नंबर बताओ जो पाँच से बड़ा है और माइनस पाँच से छोटा है। इस नंबर लाइन को देख के तुम मेरे को ऐसा नंबर बता दो जो पाँच से बड़ा है और माइनस पाँच से छोटा है। तो ऐसा कोई नंबर मिलेगा ही नहीं यार। जो नंबर पाँच से बड़ा होगा तो वो माइनस पाँच से छोटा कैसे हो सकता है, और जो माइनस पाँच से छोटा होगा वो पाँच से बड़ा कैसे हो सकता है। तो इसलिए एंड यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे और होगा। Mod of x greater than five, इसका मतलब यहाँ पे तुम x के प्लेस पे पाँच से बड़ी वैल्यू पुट कर लो या माइनस पाँच से छोटी वैल्यू पुट कर लो, ये इसका मतलब हुआ, ठीक है। और सिमिलरली अगर हो जाता mod of x greater than equal to five, तो ये हो जाता x is greater than equal to five और x is less than equal to minus five. मतलब इसको आ, याद रखने के लिए इस भाषा में हम बोलते हैं mod of x greater than equal to five, मतलब x is greater than equal to five, और देखो यहाँ पे फाइव और माइनस फाइव में फाइव बड़ा नंबर है और ये माइनस फाइव छोटा नंबर है, तो इसको हम ऐसे बोलते हैं बड़े से और बड़ा, छोटे से और छोटा। x की वैल्यू माइनस फाइव से और छोटी होनी चाहिए, x की वैल्यू फाइव से और बड़ी होनी चाहिए। तो mod of x greater than equal to कोई भी नंबर, एनी नंबर, यहाँ पे कोई भी नंबर हो सकता है, ठीक है। Mod of x greater than equal to any number, तो हम इसको बोलेंगे कि mod of x greater than equal to any number, इसका मतलब x is greater than मतलब बड़े से और बड़ा, छोटे से और छोटा। मतलब मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, I hope कि तुम्हें समझ में आ गया होगा, ठीक है। जैसे अगर यहाँ लिख दिया mod of x greater than seven, तो तुम तुरंत क्या लिखोगे कि बड़े से और बड़ा, छोटे से और छोटा। तो x is greater than seven और x is less than minus seven. Minus seven छोटा था तो छोटे से और छोटा कर दिया, बड़े से और बड़ा कर दिया, ठीक है। Mod of x greater than equal to seven, तो x is greater than equal to seven और x is less than equal to minus seven. अगर बोल रहा हूँ यार बार बार, अगर ये पॉइंट तुम्हें समझ में आ गया पूरे इनइक्वलिटीज में कहीं प्रॉब्लम नहीं होगी। और अगर ये जो पॉइंट बता रहा हूँ यार, अगर ये समझ में नहीं आ रहा तो आगे भी तुम, आगे भी प्रॉब्लम होगी, आगे तुम नहीं बढ़ सकते हो। यहाँ तक जो बोला अगर नहीं समझ में आया फिर से पीछे जाओ, फिर से देख के आओ, तभी तुम आगे बढ़ना, ठीक है। तो ये था इसका बेसिक डेफिनेशन। अब एक बार फिर से इसको समराइज करते हैं कि अभी तक मैंने क्या बोला। बार बार मैं इसको रिपीट क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि यार पूरा चैप्टर इसी पे बेस्ड है। तो क्या कंक्लूजन निकला कि mod of x less than five का मैंने बताया था पहले, ठीक है। तो इसका मतलब हो गया कि x is less than five and यहाँ पे देखो एंड लगा हुआ है, ठीक है। x की वैल्यू देखो, अगर मैं बोलता हूँ x की वैल्यू पाँच से छोटी, तो पाँच से छोटी तो यार बहुत सारी वैल्यू है, तो यहाँ पे कंडीशन लगा हुआ है कि x की वैल्यू पाँच से छोटी तो होनी चाहिए लेकिन माइनस पाँच से बड़ी होनी चाहिए, ठीक है। तो mod of x less than five का मतलब अगर इसको हिंदी स्टेटमेंट में लिखें तो x is less than five and x is greater than minus five, ठीक है। और इसको हम लोग लिखते हैं mod of x greater than five अगर है तो इसको हम लोग लिखते हैं कि x की वैल्यू पाँच से बड़ी होनी चाहिए। नंबर लाइन में तुम इसको देखो, इसका नंबर लाइन कैसे बन जाएगा, इसका नंबर लाइन अगर हम बनाते हैं तो यहाँ पे है माइनस पाँच, यहाँ पे है पाँच, तो इनके बीच का वैल्यू, ठीक है, पाँच से छोटा और माइनस पाँच से बड़ा, ठीक है। X is less than five, five से छोटी और माइनस फाइव से बड़ी। और यहाँ पे लिख रहे हैं x is greater than five, ठीक है। तो इसका देखो नंबर लाइन कैसे बन जाता है, ये ओपन सर्कल का मतलब तुम्हें समझ में आ रहा होगा, पहले पिछले वीडियो में बता रखा है। X is greater than five, तो इसका मतलब x is mod of x greater than five, इसका मतलब x is greater than five, और यहाँ पे देखो हमने और लिखा, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट यार, एंड और और का चक्कर, और x is less than minus five, ठीक है। I hope कि अब क्लियर होना चाहिए फाइनली, ठीक है। तो अब मैं इस नंबर को फाइव को हटा के एक सिंपल जनरल एक नंबर ले रहा हूँ ए, ठीक है, कि x mod of x less than a, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, x is less than a और ग्रेटर देन माइनस ए, ठीक है, माइनस ए से लेके ए के बीच में। फिर हो गया mod of x less than equal to a, तो ये हो जाएगा x is less than equal to a greater than equal to minus a, ठीक है। ए को अगर तुम्हें कंफ्यूजन हो रहा है तो ए के प्लेस पे तुम फाइव रख के समझ के देख लो, ठीक है। फिर mod of x greater than a, ठीक है, दो लेस वाले में हो गया, दो ग्रेटर देन वाले में, mod of x greater than a, तो ये हो जाएगा कि x is greater than a, बड़े से और बड़ा, ए और बीच में और लिखना है, ठीक है, x is less than minus a, ठीक है, mod of x greater than equal to a, ये हो जाएगा x is greater than equal to a और x is less than equal to minus a, बड़े से और बड़ा, छोटे से और छोटा, बड़े से और बड़ा, छोटे से और छोटा। तो ये हो गया चार बेसिक डेफिनेशन, ठीक है। इसी के ऊपर यार पूरा, अब देखो इसके बाद तुम्हें दिख रहा होगा, तो ये चार मैंने एक्सप्लेन कर दिया तुम्हें, अभी ये चारों पॉइंट एक्सप्लेन किया। अब इसके बाद ये चार पॉइंट तुम अगर बुक में देखोगे तो तुम्हें ये बुक में ये भी लिखा हुआ दिखेगा, ये भी लिखा हुआ, इन सबको समझने की कोई जरूरत नहीं, इनको हम डायरेक्ट स्किप कर सकते हैं, क्योंकि ये जो चार आया कहाँ से, वो इसी के बेसिस से आया है। चलो एक बार मैं तुम्हें एक्सप्लेन करके दिखा देता हूँ, ठीक है। अब देखो ये वाला पॉइंट है, ठीक है, तो mod of x minus a less than r, ठीक है, मान लो ऐसा लिखा हुआ है। अभी मैंने क्या एक्सप्लेन किया कि mod of x less than a होता है तो क्या करते हैं, इसको हम लोग कैसे लिखते हैं, x is less than a और ग्रेटर देन माइनस ए, ठीक है। तो अभी अगर तुम्हें ये चार पॉइंट अगर नहीं समझ में आया है अभी जो मैंने बताया, तो आगे का नहीं आएगा, तो फिर तुम मत देखो, पहले पीछे वाला फिर से समझो। और अगर ये पॉइंट क्लियर हो गया तब आगे तुम्हें पूरा चैप्टर समझने से कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है।
ये लिखा मैंने mod of x is less than a, तो क्या हो जाता है x is less than a और ग्रेटर देन माइनस ए। तो अब अगर मैं ऐसे लिख दूं इस मॉड के अंदर ये एक्स के प्लेस पे तो कुछ भी हो सकता था यार, एक्स तो कुछ भी हो सकता था ना, तो अंदर में ऐसा लिखा हुआ है एक्स माइनस कोई भी नंबर ले लेते हैं, x minus k is less than a, तो अब क्या हो जाएगा, मतलब कुछ भी हो सकता है यार, x minus a, b minus c, d कुछ भी हो सकता है। तो क्या कहानी है, मॉड के अंदर कुछ भी लिखा हुआ रहता है और लेस देन ए का मतलब क्या होता है, मॉड के अंदर वाला पार्ट लेस देन ए और ग्रेटर देन माइनस ए। तो ये पूरा पार्ट को तुम एक्स की तरह ट्रीट करो, ये पूरा क्या हो जाएगा x minus k is less than a और ग्रेटर देन माइनस ए, ठीक है। हमें तो सिर्फ x की वैल्यू चाहिए, तो यहाँ से इस माइनस के को हटाना है, माइनस के कैसे हटेगा, तुम पूरे में के को प्लस कर दो, यहाँ भी प्लस के, यहाँ भी प्लस के और यहाँ भी प्लस के, तो ये माइनस के प्लस के कट के खत्म हो गया, बीच में सिर्फ x बचा, तो ये क्या आ गया के माइनस ए, चाहे minus a plus k, minus a plus k less than x less than a plus k. तुम इसी में देखो माइनस ए और ए था, माइनस ए और ए है, इसी में प्लस के हो गया, इसी में प्लस के हो गया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अंदर में माइनस के था तो यहाँ पे प्लस हो गया, अगर यहाँ पे प्लस होता तो यहाँ पे माइनस हो जाता। तो इसको तुम्हें अलग से याद रखने की जरूरत नहीं है। इस टाइप से कुछ भी एक्सप्रेशन आए, कोई सा भी एक्सप्रेशन आए, mod of x plus b less than mod of x plus b less than k, कुछ ऐसा लिखा हुआ है, तो हम क्या लिखेंगे, अंदर वाला part x plus b is less than k और ग्रेटर देन माइनस के। अब क्या करना है, हमें तो सिर्फ x चाहिए ना, यहाँ से b को हटाना होगा, यहाँ पे प्लस बी लिखा हुआ है, तुम क्या कर दो, यहाँ भी माइनस बी, यहाँ भी माइनस बी और यहाँ भी माइनस बी। तो माइनस बी करने से कोई इनइक्वालिटी का साइन नहीं पलटेगा। जब हम पूरे में माइनस वन से मल्टीप्लाई करते हैं तब इनइक्वालिटी का साइन पलटता है। हमने तो क्या किया, पूरे में से बी को माइनस किया, उससे इनइक्वालिटी का साइन नहीं पलटेगा। अगर किसी बच्चे को ये कंफ्यूजन हो रही हो तो ये क्या बन गया, कट गया, तो ये हो गया minus k minus b less than x less than k minus b, ठीक है, ये हो गया। अब वही चीज़ अगर ग्रेटर देन में रहता, mod of x greater than a, तो ये हो जाता है x is greater than a, बड़े से और बड़ा, और x is less than minus a, ठीक है। अब अगर ऐसा आ जाता, मॉड के अंदर कुछ इस टाइप से लिखा रहता, मॉड के अंदर x minus r greater than a, तो अब हम क्या लिखते, अंदर में जो भी पार्ट लिखा हुआ है, अंदर में जो भी पार्ट लिखा हुआ है x minus r is greater than a और x minus r is less than minus a, ठीक है। अब यहाँ से हमें r को हटाना है, r उधर जाके प्लस हो जाएगा, तो x is greater than a plus r, यहाँ पे और x less than minus a, ये r उधर जाके प्लस हो गया। तो तुम्हें ये सब चीज़ अलग से, ये जो अगला चार पॉइंट लिखा हुआ है इस पूरे को तुम कट कर दो, इसे तुम्हें याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यही चीज़ मैंने एक्सप्लेन किया है अभी। देखो ग्रेटर देन हो तो ग्रेटर देन आ गया ये सिंबल, तो दो, ये दो ही चीज़ लिखी हुई मेनली दो ही बात लिखा हुआ है, दोनों सिंबल है, तो इसको तुम कट कर दो, इसे तुम्हें कोई मेमोराइज करने की ज़रूरत नहीं है। अब आते हैं इस वाले पॉइंट पे कि कुछ इस टाइप से लिखा हुआ हमें मिल जाए अगर कि mod of x less than b greater than a, दोनों तरफ इस तरीके से अगर कुछ आ जाए, ठीक है। अब तुम सिंपल समझो, अगर ये रहता है सिंपली एक्स रहता है, x is less than five greater than two, इसका मतलब तो क्या होता है कि एक्स की वैल्यू दो से लेके पाँच तक है। इसको हम, हम लोग नंबर लाइन में ऐसे दिखाते हैं, एक्स की वैल्यू दो से लेके पाँच तक, मान लो यहाँ पे दो है, यहाँ पे पाँच है, एक्स की वैल्यू दो से बड़ी होनी चाहिए, पाँच से छोटी होनी चाहिए, दो से पाँच के बीच का सारा वैल्यू आ गया, ठीक है। और ये इस तरीके से हम इसको दिखाते हैं, ठीक है, क्लियर है, ये तो सिंपल था। और ऐसे लिख देते हैं एक्स बिलोंग्स टू दो से लेके पाँच तक। लेकिन अब यहाँ पे क्या है, अगर यही चीज़ ऐसे करते हैं mod of x less than five और ग्रेटर देन टू, तो अब ये चीज़ अलग हो गया, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ लिखा हुआ है, इसको समझना ध्यान से एकदम कि इसको कैसे, इसका क्या मतलब हुआ। तो इसका मतलब होता है कि x belongs to minus b से लेके माइनस ए तक, यूनियन ए से लेके बी तक। अब तुम बोलोगे ये कहाँ से आ गया, ठीक है। तो इसको पहले एक बार चलो मैं नंबर में लिख के दिखाता हूँ। जैसे ये लिखा हुआ है mod of x less than five greater than two, इसको मैं बोलूँगा ऐसे लिखा हुआ था तब तो सिंपली हो गया एक्स बिलोंग्स टू टू से लेके फाइव, लेकिन ऐसे लिखा हुआ है mod of x less than five greater than two, तो ये हो जाएगा x belongs to minus five से लेके माइनस टू तक यूनियन टू से लेके फाइव तक। अब तुम बोलोगे ये चीज़ हुआ कैसे, तो अब इसको समझ लो, क्योंकि जब तक समझोगे नहीं यार दिमाग में खुजली होते रहेगी, ठीक है ना। इसको समझते हैं। तो समझाने के लिए पहले मैं ए और बी को हटा देता हूँ, नंबर के हेल्प से ही समझाता हूँ, फिर ए और बी के टर्म्स में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है ना। तो अगर अब ये वाला पार्ट तुम्हें तभी समझ में आएगा अगर तुम्हें अभी तक जो बताया वो सारा समझ में आया, तब ये वाला समझ में आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। Mod of x less than five greater than two, इसको समझते हैं, ठीक है, कि ये क्या, इसके बदले क्या हुआ था अभी जो हमने लिखा था, ये क्या हो जाएगा, x belongs to minus five से लेके माइनस टू तक यूनियन टू से लेके फाइव तक। ये कैसे हो गया समझो। तो इसको तोड़ते हैं दो पार्ट में, ठीक है। ये क्या लिखा हुआ है, ये बोल रहा है कि मॉड ऑफ एक्स की वैल्यू पाँच से छोटी होनी चाहिए और मॉड ऑफ एक्स की वैल्यू टू से बड़ी होनी चाहिए। तो इसको हम दो पार्ट में बांट देते हैं, मतलब दोनों कंडीशन एक साथ सेटिस्फाई होना चाहिए कि जो मॉड ऑफ एक्स है वो पाँच से छोटा भी होना चाहिए एंड दो से बड़ा भी होना चाहिए, क्योंकि अगर हम बोलेंगे पाँच से छोटा तो पाँच से छोटा तो यार बहुत कोई अंत ही नहीं है फिर, तो पाँच से छोटा और एंड दो से बड़ा, ठीक है। तो इसको हम ऐसे ब्रेक करके लिखते हैं कि mod of x less than five एंड अभी आगे अगर तुम्हें क्वेश्चन इस टाइप के मिलेंगे तो इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका यही है कि तुम्हें दो पार्ट में क्वेश्चन को तोड़ना पड़ेगा पहले। एंड और क्या बोल रहा है कि मॉड ऑफ एक्स की वैल्यू दो से बड़ी होनी चाहिए, तो mod of x greater than two. देखो हमने कोई चेंज नहीं किया है, एक्स की तरफ मुंह खुला हुआ था, एक्स की तरफ मुंह खुला हुआ है, टू की तरफ मुंह इसका बंद था इस साइन का, तो टू की तरफ बंद है, ठीक है। तो बस लिखने का तरीका है, हमने दो पार्ट में क्वेश्चन को तोड़ दिया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखो, अब ये तुम्हें इंडिविजुअल, ये क्या हो रहा है एक सेकेंड यार, अब देखो ये तुम्हें अलग से मैंने सिखाया है कि इसको कैसे लिखते हैं। Mod of x less than पाँच लिखा हुआ है, चलो फिर से बता देता हूँ। यहीं पे mod of x less than पाँच है, इसका मतलब क्या होता है, mod of x less than पाँच, लेस देन वाला था और एक ग्रेटर देन वाला था, तो लेस देन वाले में क्या हो जाएगा, x is less than five and greater than minus five. यहाँ से एक्स का वैल्यू आ गया कि पाँच से माइनस पाँच से लेके पाँच के बीच में वैल्यू होगा। एंड ये क्या बोल रहा है, मॉड ऑफ एक्स, ये दो छोटे छोटे में कन्वर्ट हो गया, दो छोटे छोटे इन इक्वेशन में, और ये जस्ट अभी हमने पढ़ा है, ठीक है। तो mod of x greater than two, तो ये क्या हो जाएगा, x is greater than two और x is less than minus two, ठीक है, बीच में एंड है, ठीक है। इसका तुम नंबर लाइन देखोगे तो ये बन जाएगा। ये इतना डिटेल में मैं इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि एक बार एक बार का खेल है यार पूरा, अगर एक बार समझ में आ गया तो ये तुम्हारे लाइफ टाइम वाली चीज़ हो गई, ठीक है। एक्स की वैल्यू माइनस टू से छोटी होनी चाहिए और टू से बड़ी होनी चाहिए, ठीक है। और ये क्या बोल रहा है, एक्स की वैल्यू पाँच से छोटी और माइनस पाँच से बड़ी, यहाँ पे माइनस पाँच, यहाँ पे इन दोनों के बीच का। और तुम देखो बीच में क्या लिखा हुआ है, एंड। एंड का मतलब क्या हुआ, दोनों में कॉमन पार्ट। एंड का मतलब होता है दोनों दोनों सेटिस्फाई होना चाहिए, दोनों में कॉमन होना चाहिए, ठीक है। अगर मान लो मैं यहाँ से कोई वैल्यू ले लूँ, यहाँ से वैल्यू आ रहा है देखो जीरो, माइनस फाइव और फाइव के बीच में एक जीरो वैल्यू मिल जाएगा ना, तो जीरो इसको सेटिस्फाई कर रहा है। यहाँ पे अगर हम जीरो पुट करेंगे तो जीरो इस, इसको इस वाले को सेटिस्फाई करेगा, लेकिन तुम अगर हम यहाँ पे जीरो ले लें तो जीरो देखो इस वाली लाइन में है ही नहीं, तो जीरो यहाँ पे है ही नहीं। तो दोनों लाइन में जो कॉमन पार्ट है, दोनों लाइन का कॉमन पार्ट कैसा देखा जाता है, दोनों लाइन को आमने सामने बना दो, ठीक है। इस वाली लाइन को भी बना देते हैं, माइनस पाँच और पाँच, और इस वाली नंबर लाइन को भी यहाँ नीचे बना देते हैं, माइनस दो और दो। तो ऑब्वियसली माइनस दो तो माइनस पाँच के इधर आएगा, यहाँ पे आएगा माइनस दो और यहाँ पे आएगा दो।
अब तुम देखो दोनों नंबर लाइन में तुम्हें क्या कॉमन पार्ट क्या दिख रहा है। अगर दोनों नंबर लाइन को ऐसे हम करके मिला दें ओवरलैप, तो इतना पार्ट देखो, ये वाला पार्ट जो है ये कॉमन आ रहा है, यहाँ पे दोनों जगह लाइन है, यहाँ भी डार्क है, यहाँ भी डार्क है, और तुम यहाँ देखो इस एरिया में दोनों लाइन डार्क है। तो क्या दिखा, माइनस पाँच से लेके माइनस दो के बीच का एरिया दोनों तरफ डार्क है, और यहाँ पे दो से लेके पाँच का एरिया डार्क है, ठीक है। इंडिविजुअली ये पॉइंट हम कॉमन निकाल रहे हैं, मतलब दोनों में होना चाहिए। तो जो पॉइंट फाइव है वो यहाँ पे इंक्लूड नहीं है, यहाँ पे इंक्लूड है, यहाँ पे नहीं है। तो कॉमन का मतलब क्या हो गया, जहाँ पे जब दोनों जगह पे रहता है तब हम लोग लेते हैं, ठीक है। तो इसको कॉमन लेना मतलब एच सी एफ समझ लो यार, एच सी एफ जैसे लेते थे, एच सी एफ एल सी एम, ठीक है। तो यहाँ पे एच सी एफ लेना है हमें, तो दोनों में फाइव नहीं है तो फाइव को हम काउंट नहीं करेंगे। तो एक्स बिलोंग्स टू क्या हो गया, माइनस पाँच से लेके माइनस दो तक, माइनस पाँच से लेके माइनस दो तक, और माइनस फाइव भी इंक्लूड नहीं होगा और माइनस टू भी इंक्लूड नहीं होगा, ठीक है। और फिर यहाँ से यहाँ तक वाला पार्ट, ये टुकड़ा टूटा हुआ है, ठीक है ना, तो यूनियन मिलाना पड़ेगा। फिर इसको यहाँ से यहाँ तक वाला पार्ट हमें लिखने के लिए यूनियन टू से लेके फाइव तक, तो एक्स की ये वैल्यू आ गई, ठीक है। यही हमने लिखा था यहाँ पे कि देखो इस वाले पेपर में कि अगर सिंपल ये है तब तो उसका वैल्यू दो से पाँच हो जाता है, लेकिन mod of x is less than five greater than two है तो इसका वैल्यू होगा x is x belongs to minus पाँच से लेके माइनस दो तक, यूनियन दो से लेके पाँच तक। ठीक है, आ रहा है समझ में आया कि नहीं यार? जरूर से तुम अपना फीडबैक जरूर देना, ठीक है, इस वीडियो को देखने के बाद, क्योंकि यार मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट को ये मॉड वाले में प्रॉब्लम होती ही होती है कि समझ में नहीं आता पूरा कब किधर और एंड यूनियन क्या करना है, पूरा काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है। और समझ में आ गया तो यार फिर इससे आसान भी कुछ नहीं है, ठीक है। और तुम इसको रट्टा नहीं मार सकते हो कि तुम सोचो रट्टा मार लेंगे, रट्टा तो मार ही नहीं सकते इस टॉपिक को, ठीक है। तो I hope ये वाला पॉइंट क्लियर हुआ। तो ये देखो मैंने तुम्हें कौन सा पॉइंट एक्सप्लेन किया है, ये था ये वाला पार्ट कि mod of x is less than b and greater than a, तो x क्या हो जाएगा माइनस बी से लेके माइनस ए तक, वही पाँच था, यहाँ पे दो था तो माइनस पाँच से माइनस दो आया था, मतलब माइनस बी से लेके माइनस ए तक, यूनियन ए से लेके बी तक, और ये दोनों सेम लिखा हुआ है, बस यहाँ पे ये वाला सिंबल है और यहाँ पे ये वाला सिंबल आ गया, तो बस यहाँ पे गोल ब्रैकेट के जगह पे स्क्वायर ब्रैकेट आ जाएगा, बाकी पूरा सेम है और कुछ भी डिफरेंस नहीं है। और इसको छोड़ दो, इसी से यार मिलता जुलता ये वाला भी यहाँ पे माइनस सी आ गया, ठीक है। तो अगर तुम माइनस सी है तो दोनों तो लिखा हुआ तो सेम ही है, बस यहाँ पे एक्स माइनस सी है तो हम क्या करेंगे, इसका जो आउटपुट आया है देखो माइनस बी प्लस सी हो गया, माइनस ए प्लस सी हो गया, ए प्लस सी हो गया, बी प्लस सी हो गया, ठीक है। तो दोनों सेम है, बस एक ही समझने वाला पार्ट था ये वाला, इसी से मिलता जुलता ये है और इसी को ये कर दिया, तो बस और कुछ नहीं समझना। बस अगर तुम्हें ये वाला पॉइंट समझ में आ गया तो खत्म, सारे कंसेप्ट खत्म। मैंने सारे कंसेप्ट बता दिया यार, इतना फिर भी यूज़ नहीं होगा, इतना प्रूफ की जरूरत नहीं थी। अगर डायरेक्ट में बोलता कि याद कर लो तो भी काम चल जाता, लेकिन फिर तुम्हारे दिमाग में खुजली होते रहती, ठीक है, तो फिर अच्छा नहीं होता। तो ये सारा पॉइंट क्लियर। अब एक बार और लास्ट में अब जाते जाते फटाफट एक बार समराइज कर देते एकदम पूरा एक साथ, ठीक है, कि mod of x less than five, ठीक है, ये हो जाएगा x is less than five और ग्रेटर देन माइनस फाइव, ठीक है। Mod of x less than equal to five, तो x is less than equal to five greater than equal to minus five. Mod of x greater than five, ये हो जाएगा x is greater than five और x is less than minus five. अच्छा, अब अगर तुम्हें ये कंसेप्ट क्लियर नहीं, तुम सोच रहे हो कि बनाते क्वेश्चन बनाते बनाते याद हो जाएगा, तो भाई नहीं, तुम्हें ये कंसेप्ट पता होगा तभी तुम क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाओगे, नहीं तो नहीं कर पाओगे, ठीक है। यहाँ पे बनाते बनाते क्लियर हो जाने वाली बात नहीं है, ठीक है। Mod of x greater than equal to five, तो ये हो गया x is greater than equal to five और x is less than equal to minus five, ठीक है, बेसिक। इसके बाद अगर ये आ जाता है mod of x less than five और ग्रेटर देन टू, ठीक है, तो ये हो जाएगा x belongs to direct minus five से लेके माइनस टू तक, यूनियन टू से लेके फाइव तक, और यही सिंबल आ जाए mod of x less than equal to five greater than equal to two, तो x belongs to minus five से लेके माइनस टू तक स्क्वायर ब्रैकेट यूनियन टू से लेके, तो बस अभी तक यार मैंने इतना ही समझाया, यही बात समझाई तुम लोगों को। और ये जो पॉइंट था इसका कोई मतलब नहीं निकलता, ये जो पॉइंट था इसमें समझाने वाला कुछ पार्ट नहीं था यार, माइनस ए था तो तुम इस क्वेश्चन को इसकी तरह सॉल्व करोगे, बाद में प्लस कर दोगे, इसमें समझने वाला पार्ट कुछ भी नहीं है। बस ये चार पार्ट था समझने वाला और एक ये पार्ट बस, ठीक है, बाकी तो वही सेम लिखा हुआ है। इसको तुम भूल जाओ कि यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, देखो ही मत, यहाँ पे ये सेम है, यही चीज़ लिखा हुआ है, इसमें एक्स के प्लेस से माइनस सी आ गया तो तुम क्या करोगे, बाद में सब जगह प्लस सी को कर दोगे, तो कोई इसमें डिफरेंस नहीं है। तो अब इतना अगर मैंने बताया, अगर इतना पॉइंट तुम्हें क्लियर है, अभी तक की सारी वीडियोस क्लियर है, तो आगे वाली वीडियोस तुम तब देख सकते हो, पूरा अच्छे से क्लियर हो जाएगा मॉड का। और अभी तक यहाँ तक में कोई भी पॉइंट यार अगर क्लियर नहीं है या लग रहा है कि तुम्हें समझ में तो आते चला गया आते चला गया, लेकिन यहाँ तक आते आते सब मिक्स हो गया, अगर तो ऑब्वियसली तुमने एक्सरसाइज के क्वेश्चन जितना भी हमने पढ़ा उसके बेसिस पे अगर तुमने एक्सरसाइज के क्वेश्चन नहीं बनाए होंगे तो सब मिक्स होता चला जाएगा। फर्स्ट पार्ट हमने वीडियो, थर्ड वीडियो पढ़ने के बाद तुम्हें फर्स्ट एक्सरसाइज बनानी थी, फोर्थ वीडियो के बाद सेकंड वाली एक्सरसाइज, और ये फिफ्थ वीडियो है, इसके बाद थर्ड वाली एक्सरसाइज है, ठीक है। तो अगर तुमने एक्सरसाइज के क्वेश्चन नहीं बनाए होंगे तो यार तुम्हें सब कुछ मिक्स हो जाएगा अभी पढ़ने के बाद। तो रिक्वेस्ट है ब्रेक कर दो, अगर पीछे वाले क्वेश्चन नहीं बनाए तो जाके पहले पीछे वाले क्वेश्चन बनाओ, इसके बाद इसके आगे वाली वीडियो कंटिन्यू करना, नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं है। और लग रहा है कि यहाँ तक पढ़ने के बाद सब कुछ मिक्स हो गया है, तो एक बार यार अब तुम फास्ट फॉरवर्ड में करके सारी वीडियो देख लो और तभी इसके आगे वाली वीडियो कंटिन्यू करना, तो अब तब तुम्हें मज़ा आएगा, नहीं तो फिर यार सजा हो जाएगा, ठीक है। चलो बाय बाय, और आई होप कि समझ में आ गया होगा यार तुम लोगों को। प्लीज़ यार कमेंट करके ज़रूर से बता देना, अपना फीडबैक ज़रूर से दे देना, ठीक है। चलो।